अधुक्षियो तरह थे लिए ये कि आप सभी का मेरे चैनल में दिल से स्वागत है और मैं आगई हूं च्षट पर कौधमें पानी लगाने के लिए तो सारी कोदो में पानी लगा रही हूं और यह मैं पालक में पानी लगा रही हूं और पालक भी ग्रो होने लगा है जब बड़ा होगा तो मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी तो इधर मैंने पालक बोया है और यह दूसरी टंकी थी तो टूटी हुई है तो मैं अब उसे खैकने वाली हूं और ये और मैंने ये खीरा भी भोया है और खीरा भी उगने तो भी मैं दिखाती हूं आप लोगों को तो बस यह यह पॉद हो मैं और यह फिर मैं DIY बनाती हूं दोपर मैं इनी सब चीजों में अपना टाइम निकालती हूं पहले मैं जब YouTube पे वीडियो डालने से पहले मैं PUBG में अपना टाइम निकालती थी फिर मैं नहीं तुछा यार इसमें टाइम वेस्ट करना है तो दैन मैं फिर यह वीडियो बनाने लगी और मैंने और भी चीजें बोई हैं जब बड़े होंगी सब तो मैं दिखाऊंगी आप लोगों को वीडियो में तो छोटा सा चहते हैं और यहां पर मैं क्योंकि छोटा सा घर है यह कोचिंग एक्चुली नीचे कोचिंग चलती है चार फ्लोर पे और सबसे ऊपर पांचवे फ्लोर पर हम रहते हैं और अभी ही रहते हैं इसलिए यह बहुत छोटा सा हम घर है हमारा एक बड़ा है जिसमें मम्य पापा रहते हैं तो और ये एक रूम में इसमें डॉक्स रहते थे अब ये बन रहा है वो भी मैं दिखाती हूं आप लोग को और ये देखो अब मैं जा रही हूं ये चिलीज बौने के लिए। अभी तक थी चिलीज और आब भी रही थी उस पर काफी आई भी थी लेकिन अब वो समय नहीं खाड़के फैक दी क्योंकि आप वो उस पर आने रहाता चिलीज तो अम फिरसे ग्रो कर रही हूं। चिलीज को फिर से बो रही हूं कि पानी रगा देंगे बस हो गया जब ये ग्रो होंगी तो मैं नेक्स्ट जब भी ये होती है छह साथ दिन में लगबा मैं आप लोगों को दिखाऊंगी पानी लग चुका है और फिल्हाल मैं थोड़ी देर शाम हो गई है तो बहुत अच्छी हवा भी चल रही है चट पर तो मैं इस टाइम हूं शिक्स थूलो रुपे और मैं आप लोकों दिखाती हूं मेरे चट के नीचे का व्यू तो यह है मेरे चट के नीचे का व्यू और भी होती है न तो बाहर का जो व्यू बहुत ही प्यारा लगता है और यह मेरा च्छोटा सा गार्डन मैं पहले भी दिखा चुकी हूं और यह खीरे जो मैंने बोय थे वह ग्रो हो गए तो यह सब में उपर यह जो चट सी बनाई है मैंने बासों से इस पे चड़ाने वाली पहले जादा मैंने कुछ नहीं बोया था च्छत पे क्योंकि मैं ध्यान भी नहीं देती थी क्योंकि मेरे पास तब डॉग्स थे और मैं उनका करती थी इसलिए तो यह जो उपर वाला जो रूम है अभी इसको स्टोर की तरह रखा हुआ है मैंने यह सब मेरे पौद ही हुआ है कि तो मैं बता रही थी डॉग्स के बारे मैं कि वह पहले मेरे पास 14 थे मतलब चार थे और मेरी एक फीमेल है उसने टैन पपीज दिये थे तो मेरे पर 14 हो गए थे सबसे प्यारा जो था मेरा जो जो था इसमें सब डॉग्स ही रहते थी और अभी इसमें मैंने समान रखा हुआ है स्टूर रोम टाइप बना लिया है तो अभी इसको इस रोम को भी ठीक करने वाले हैं आभी क्योंकि उपर बार्बी क्यों लगाने वाले हैं तो जब भी बाद इसको ठीक करेंगे तो मैं दिखाऊंगे आप लोगों को बाई फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में